नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूँ आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूँ आपके साथ काविंद्र चौहान। 22 जनवरी 2015 को पानीपत से एक नई योजना की शुरुआत होती है जिसका नाम होता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कितनी सफल रही या कितना उसका फ़ायदा आज तक बेटियों को मिला, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आज जो हम इस मुद्दे को एक्सटेंड करते हुए जो एक और बात रखने जा रहे हैं वो ये है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो बेटी बसाओ क्यों नहीं। बेटी बसाओ को लेकर आज हम लगातार बात करेंगे। प्रद्युम्न मेरे साथ हैं। प्रद्युम्न, ये बताइए, बेटी बचाओ फिर बेटी पढ़ाओ, फिर उसके बाद क्या जिम्मेदारियाँ समाप्त हो जाती हैं?
जी बिल्कुल, जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और साथ ही साथ बेटी बसाओ भी, लेकिन समाज की अगर हम बात करते हैं तो समाज में ऐसा कुछ भी दिखता नहीं है साफ तौर पर, क्योंकि अगर आप 2015 से जिक्र कर रहे हैं तो 2021 आ गया है, नया महीना शुरुआत है, नया साल है। ऐसे में आप क्राइम रेट देखते हैं अगर लड़कियों के खिलाफ तो आए दिन बलात्कार होते हैं, आए दिन इस तरीके की घटनाएं सामने आती हैं। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ सिर्फ एक नारा बन के रह गया है, लेकिन अब उसमें अगर आप ऐड करते हैं बेटी बसाओ तो पहले आप बेटी को बचा लीजिए, उसके बाद बसाएंगे।
जी बिल्कुल, बेटी बसाओ की भी बात होनी चाहिए क्योंकि जिम्मेदारियाँ समाप्त नहीं होती। अगर सरकार कहती है कि बेटियों को वो पढ़ाएगी, वो बेटियों को बचाएगी, क्योंकि जिस तरीके से भ्रूण हत्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जिस तरीके से बेटियों को लेकर भारत में जिस तरीके की जो मनोस्थिति बन गई थी कि बेटों को ज़्यादा पसंद किया जाता था कि बेटे पैदा हों, उनके वंश को आगे बढ़ाएँ बजाय बेटियों के, तो बेटियों को जब बोझ समझा जाने लगा था तो इस तरीके की योजनाओं की बहुत ज़रूरत थी और ऐसी योजनाओं का आना देश के लिए भी बेहतर था।
बिल्कुल
लेकिन अब जब हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे डेवलपमेंट्स होते हैं, जब हम आगे बढ़ रहे हैं तो हमको बदलाव भी बहुत ज़रूरी है। हम लोगों ने बेटियों को बचाने की बात की, हम लोगों ने बेटियों को पढ़ाने की बात की, अब बेटियों को बसाने की भी बात करनी चाहिए। ये बात सरकार को भी समझनी चाहिए कि जिम्मेदारियां समाप्त नहीं होती, जिम्मेदारियां समय के साथ बढ़ती चली जाती हैं। अब इस जिम्मेदारी को भी सरकार को इसका भी निर्वहन करना चाहिए कि बेटियों को बसाने की भी उनकी जिम्मेदारी होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनकी कहीं भी, जैसे प्रद्युम्न देखा जाता है कि कहीं भी फैमिली प्रेशर में कहीं भी शादी कर दी जाती है, आगे लड़कियां ऐसी स्थितियों से गुजर जाती हैं जहां पर उनको कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए कहा जाता है। घर में जैसे डोमेस्टिक वायलेंस के भी केसेस बढ़ते हैं, वहाँ पर भी उनको जो उनकी फैमिली होती है वो कॉम्प्रोमाइज़ की बात करती है। इस पर बहुत सारे फैक्टर्स जो है वो काम करते हैं। इसमें सामाजिक समाज का जो सबसे बड़ा फैक्टर है, रिश्तेदार क्या कहेंगे या पड़ोसी क्या कहेंगे, ये सारे फैक्टर्स भी काम करते हैं। तो इन सारे फैक्टर्स से बचने के लिए फैमिलीज़ कई दफ़ा क्या करती हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ वाली स्थिति ला देती हैं। ऐसे में जो सबसे मेन चीज़ जो इसके बाद निकल कर सामने आती है वो होती है आत्महत्या। सुसाइडल केसेस बहुत बढ़ जाते हैं और ऐसे घुट घुट के मर मर जीने की स्थिति में वो डिप्रेशन की भी शिकार हो जाती हैं। तो ऐसे में सरकार की भी जिम्मेदारी होती है कि उनको बसाने पर भी ध्यान दिया जाए। इसमें कई तरह की बातें हो सकती हैं। जब हम बसाने की बात करते हैं तो उनको एक घर बसाना, उनकी शादी तक जो उनकी बात की वो ज़िंदगी है उस पर भी सरकार को अपना पक्ष रखना चाहिए, पहल करनी चाहिए, उस पर भी सरकार को ध्यान देना चाहिए कि उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, जिस तरीके से वो जीवन यापन कर रही हैं, जिस तरीके से वो रह रही हैं, उस पर भी सरकार की नज़र होनी चाहिए और सरकार का जो रवैया है उस तरफ भी बहुत पॉजिटिव होना चाहिए।
बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया कि घरेलू हिंसा की शिकार सबसे ज़्यादा लड़कियाँ हो जाती है। माँ-बाप तो अच्छे घर में शादी करते हैं, लेकिन उसके बाद में कुछ लालची लोग जो दहेज का लालच रखते हैं, वो इस तरीके की घटना को अंजाम देते हैं, लड़की को परेशान किया जाता है। और सबसे बड़ी बात तो ये हो जाती है कि लड़की अपने मन की बात किसी से कह भी नहीं पाती, क्योंकि मायका पक्ष इस बात को समझ नहीं पाता और ससुराल पक्ष समझने की कोशिश नहीं करता है। तो ऐसे में सरकार की जिम्मेदारी बन जाती है कि बेटी को बसाना किस तरीके से, आगे का जीवन शादी के बाद किस तरीके को उनके लिए आसान करना है, उनके लिए ऐसी चीज़ लेके आना है कि वो आसानी से अपना जीवन व्यापन कर सके। इसमें सरकार को भी विशेष तौर पर ध्यान देना चाहिए। लेकिन आपने अभी भ्रूण हत्या का भी जिक्र किया था, तो ऐसे में समाज एक चेहरा ऐसा बन चुका है जहां पर सिर्फ लड़के का ही चेहरा पसंद किया जाता है। खासकर अब समाज बदल रहा है, शहरी क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा समाज बदल चुका है, लेकिन आप गाँव और देहात क्षेत्र में जाते हैं तो वहां पर अब भी यही सोच है, यही मानसिकता है कि अगर लड़की पैदा होती है तो कहीं ना कहीं दहेज देना पड़ेगा, उसके लिए पैसे इकट्ठा करना पड़ेगा। लेकिन अगर लड़का पैदा होता है तो खुशी मनाई जाती है, मिठाइयाँ बांटी जाती है। तो ये जो सोच है दोनों तरफ की, इसको बदलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ये जब सोच यहाँ से बदलेगी तो कहीं ना कहीं बेटी बसाओ पर भी ध्यान जाएगा। लेकिन अगर आंकड़ों की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं ये सोच अब बदल रही है, क्योंकि लड़कों से ज़्यादा अगर आप किसी भी एग्जाम में देखिए, किसी भी फील्ड में देखिए, लड़कियां अब आगे निकल रही हैं, क्योंकि माँ बाप उनको आगे निकलने का मौका दे रहे हैं तो वो निकल रही हैं। तो ये साफ तौर पर जाहिर हो जाता है कि अगर लड़कियों को मौका मिले, चांस मिले, तो वो बहुत बेहतरीन कर सकती हैं, क्योंकि लड़की शारीरिक रूप से ज़रूर लड़के से कमज़ोर हो सकती है, लेकिन मानसिक रूप से किसी भी तौर पर कम नहीं हो सकती है। तो ऐसे में मानसिकता लोगों को बदलनी चाहिए, सरकार को भी ऐसे प्रबंध करने चाहिए जिससे लड़कियों को बसाने में आगे परेशानी किसी को भी ना आए और वो खुद इतनी कैपेबल हो सके, इतनी मजबूत बन सके। सरकार की नीतियों और जो उनकी फैसिलिटी मिलती है लड़कियों को, सरकार की तरफ से ऐसी फैसिलिटी मिलनी चाहिए कि वो मजबूती के संग खड़े हो सकें और अपना जीवन व्यापन आसानी से कर सकें।
जी बिल्कुल, लिंग अनुपात में भी बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला है। पहले जो पूरा जो एनालिसिस रहता था, जो डेटा रहता था, वो अप डाउन बहुत दिखता था, लेकिन अब जो है ये डेटा कहीं ना कहीं समान दिखता है, बराबर दिखता है।
हम्म। जी।
इसके साथ ही आपने एक फिजिकल लेवल की भी बात की, लेकिन अगर हम हरियाणा की तरफ चले जाते हैं प्रद्युम्न, तो वहाँ पर जो betiyan हैं वो कुश्ती लड़ रही है, betiyan जो है बॉडी बिल्डिंग कर रही है, देखने में बहुत अच्छा लगता है इस चीज़ को।
हम्म। बिल्कुल।
इसके साथ ही जब कोई भी योजना चलती है तो योजना चलती है तो वहाँ पर एक बजट भी होता है योजना का। तो इसके योजना के बजट की हम बात कर लें तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना में अब तक 393 करोड़ रुपीस इस योजना में लग चुके हैं, इस योजना में खर्च हो चुके हैं।
हम्म।
इसके बावजूद ज़मीन पर, पटल पर उस तरीके का जो बड़ा मार्जिन, जो बड़ा बदलाव दिखना चाहिए था कि अगर सरकारें पूरी मंशा के साथ काम करती तो वो चीज़ नहीं दिखी। लेकिन दिखा है, बदलाव आया है, चेंज आया है, लेकिन जिस लेवल तक दिखना चाहिए था वो चीज़ नहीं दिखी। इसके साथ ही जैसे बसाओ की अगर इसमें चीज़ जुड़ जाती है तो ये थोड़ा सा बढ़ जाता है, ये जो पूरा टॉपिक है ये थोड़ा सा बढ़ जाता है प्रद्युम्न।
हम्म। जी।
लेकिन इससे कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा, एक जो पूरी ज़िंदगी है आप उसको कवर कर लेते हैं, इससे कितना बड़ा फ़ायदा होगा और बेटियों को कितना ज़्यादा इससे इंकरेजमेंट मिलेगा। हमारी देश की betiyan इस योजना के बाद अगर इसमें बेटी बसाओ और इसमें ऐड हो जाता है, इसको एक योजना को अगर एक्सटेंड कर दिया जाता है तो इससे बेटियों को कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा, इंकरेज होंगी और बेटियों का मनोबल भी बढ़ेगा और उसके साथ जोश भी कहीं ना कहीं बढ़ेगा। जैसे कि मैं कल की बात करता हूँ प्रद्युम्न, कल खबर रही, कल बहुत ज़्यादा सुर्खियों में भी खबरें थी ये कि चार महिला पायलटों ने कहाँ से? सैन फ्रांसिस्को से, जो वहाँ पर सैन फ्रांसिस्को से वो सीधे बेंगलुरु तक प्लेन चला कर लाती हैं।
जी। हम्म।
सत्रह घंटे में हज़ारों किलोमीटर की वो दूरी तय करती हैं।
हम्म।
ये लॉन्गेस्ट जर्नी की अभी तक की सबसे ज़्यादा जितनी भी रही है उनमें से एक है।
हम्म।
और इस फुल जो वो प्लेन को लेकर आती है वो नॉर्थ पोल के ऊपर से लेकर आती है। जब वो यहाँ पर उतरती हैं वो तो सबसे पहले कहती हैं, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का धन्यवाद करती हैं, वो बताती हैं कि किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी उनकी मदद की, क्योंकि एयर इंडिया उनको मौका देता है, हर जगह मौके की बहुत ज़रूरत होती है।
हम्म।
तो अगर इस तरीके के मौके मिलते रहते हैं तो इससे लड़कियाँ कहीं ना कहीं आगे बढ़ती हैं, हमारे देश की betiyan कहीं ना कहीं बहुत आगे जाएंगी। इसके साथ अगर बेटी आगे बढ़ रही है, बेटी करियर में आगे बढ़ रही है, बेटी स्टडीज़ में आगे बढ़ रही है, अगर बेटी का जो दूसरा एंगल जो हम लोग देखते नहीं, हम लोग सक्सेस से किसको नापते हैं, हमारा सक्सेस को नापने का पैमाना अगर चेंज हो जाए प्रद्युम्न तो वो ज़्यादा बेहतर है।
हम्म। हम्म।
सक्सेस को देखा जाता है कि कितना ज़्यादा कोई कमा रहा है, कितना ज़्यादा कोई पढ़ रहा है, या कितना ज़्यादा कोई अपने करियर में एक्सेल कर रहा है। लेकिन इसको प्रद्युम्न अगर हम इस नज़र से और देखें कि कितना ज़्यादा कौन खुश है, कितना ज़्यादा कौन परिवार से जुड़ा हुआ है, कितना ज़्यादा कौन अपनी ज़िंदगी को जी रहा है, तो उसको देखने के लिए इस जो जिस पर हम आज मुद्दे पर बात कर रहे हैं कि बेटी बसाओ, तो इस पर अगर सरकार ध्यान देती है तो जो असली सक्सेस है वो जरूर कहीं ना कहीं सरकार कवर कर लेगी और उससे कहीं ना कहीं बहुत बड़ा डेवलपमेंट हम लोगों को देखने को मिलेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया कि डेवलपमेंट देखने को मिलेगा, लेकिन सबसे पहली बात से मैं आपकी शुरुआत करता हूं कि आपने कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो ऐसे में जब ये योजना भारत में लॉन्च हुई थी तो उसके बाद ये लगा था कि अब वाकई में जो परेशानी लड़कियों के सामने आती थी वो ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन वो ख़त्म होती हुई नहीं दिखी। लगातार इस तरीके की घटनाएं सामने आई, जो लड़कियों के संग बर्ताव रहा या हत्या हुई, बलात्कार हुए, ऐसी तमाम घटना सामने रही हैं। तो सबसे पहले सरकार को तो जो योजना लॉन्च की थी उस पर काम करना चाहिए। उसके बाद जिस तरीके की अब आप इसमें बता रहे हैं कि ऐसा ऐड होना चाहिए, बिल्कुल ऐड होना चाहिए, क्योंकि उनको भी एक हक है। जब लड़के को सारे हक दिए जाते हैं तो लड़कियों को भी सारे हक मिलने चाहिए। और ऐसे में अभी आपने चार पायलट का भी जिक्र किया, तो एक मौका मिलना बहुत बड़ी बात हो जाती है। जब मौका आसानी से मिल जाता है तो वो एक कैपेबल हो, एक चीज़ हो जाती है, एक मन में गट फीलिंग आ जाती है कि हम इस चीज़ को कर पाएंगे आसानी से। तो ऐसे ही वो चार महिला पायलटों ने उसको किया, क्योंकि सैन फ्रांसिस्को से बेंगलुरु आना काफ़ी लंबा सफ़र हो जाता है, हज़ारों किलोमीटर का सफ़र वो तय करके वहाँ तक पहुँचती हैं। तो कहीं ना कहीं ये बड़ी उपलब्धि है। लेकिन ऐसे में सरकार को इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से चाहे एम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं या सुरक्षा की बात करते हैं, लड़कियों के लिए खासतौर पर बदलाव ज़रूर आए हैं, ऐसी बात नहीं है कि बदलाव नहीं आए, बदलाव बिल्कुल देखने को मिले हैं, लेकिन इन बदलावों से कुछ नतीजा जो बेहतर है वो नहीं सामने आ पा रहा है। तो कोशिश ये रहनी चाहिए सरकार की कि बेटी बचाओ पढ़ाओ और अब बसाओ। तो बसाने पर भी ध्यान देना चाहिए कि शादी के बाद कुछ इस तरीके के रूल खासतौर पर लड़कियों के लिए बना देना चाहिए कि जिससे लड़कियों को आसानी से उनकी जो जीवन व्यापन है वो आसानी से हो सके। और साफ तौर पर दहेज, दहेज की अगर हम बात करते हैं तो पहले तो बसाने में ही इतना पैसा देना पड़ता है, तो वो जो दहेज है उस पर सरकार को खास तौर पर ध्यान देना चाहिए कि ऐसी कोई व्यवस्था करनी चाहिए कि दहेज की जो प्रथा है वो बिल्कुल खत्म हो जाए। आप राजस्थान चले जाएं, हरियाणा चले जाएं, उत्तर प्रदेश चले जाएं, देहात क्षेत्र में आजकल दहेज तो खुलेआम चलता है और ये एक प्रतिष्ठा एक इंसान का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग या स्टैंडर्ड दर्शाता है कि अपनी बेटी की शादी में कितना पैसा दिया गया है। आजकल जिस तरीके से आपने देखा होगा कि पंद्रह बीस लाख कैश दिया जाता है, गाड़ी दी जाती है, करीब चालीस से पैंतालीस लाख रुपए की शादी आमतौर पर एक अच्छी मानी जाती है। अगर आप उससे लो कैटेगरी में करते हैं तो आपकी जो स्टैंडर्ड है वो ज़रूर कम हो जाता है। तो ऐसी मानसिकता भी लोगों की है। तो बेटी बसाने के लिए पहले से ही आपको चालीस पैंतालीस लाख रुपए का इंतजाम करना पड़ता है। उसके बाद भी ये कोई गारंटी नहीं है कि आपकी बेटी जो है वो खुश रह पाएगी नहीं रह पाएगी, कहीं इसको मार तो नहीं दिया जाएगा। तो ऐसे में सरकार को इन सारी व्यवस्थाओं को देखते हुए एक ऐसा कानून बनाना चाहिए जिससे बेटी बसाने में उनके पिता को काफी आसानी हो जाए, दहेज खत्म हो जाए और आगे की जो उनकी लाइफ है वो सुरक्षित हो जाए।
जी बिल्कुल, बेटी बसाओ में ये सारी चीज़ें भी कवर होना चाहिए। प्रद्युम्न ने बहुत बेहतर ढंग से आपने इस चीज़ को रखा। इसके साथ ही जो अगली बात है, जो अगली चीज़ है, उस पर ध्यान केंद्रित करना होगा कि कोई भी योजना होती है, किसी भी योजना पर हम बात करते हैं तो भारत जो देश है उस पर तू तू मैं मैं बहुत होती है।
हम्म।
राजनीति उसमें सबसे विशेष अंग निकल कर सामने आता है, राजनीति ज़रूर हो जाती है।
बिल्कुल।
तो ऐसे भी अगर कोई योजना चल रही है, कोई योजना में हम सोचते हैं कि इसमें विस्तार किया जाए, इस योजना में विस्तारीकरण का काम किया जाए, तो ऐसे में जो राजनीति है वो अपनी चरम सीमा पर पहुँच जाती है।
हम्म। हम्म।
राजनीति की अगर बात हो ही चुकी है तो राजनीति में सबसे पहले मैं यहाँ पर जिक्र करूँगा प्रियंका गांधी का। प्रियंका गांधी जी ने एक बयान दिया। प्रियंका गांधी ने बताया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो योजना है, उसके साथ ही जो मिशन शक्ति योजना है, सरकार की जो योजनाएं हैं वो विफल हैं, वो किसी भी काम की नहीं है। तो ऐसा कहना कहीं ना कहीं एक भरोसा तोड़ता है, लोगों का भरोसा तोड़ता है इस चीज़ को लेकर।
हम्म।
और अगर कल को हम बात करते हैं इस पर कि हम लोग इस पर बेटी बसाओ की भी बात करना चाहते हैं, कुछ मुद्दे मेरी नज़र में ऐसे होते हैं प्रद्युम्न जिस पर कि विपक्ष को भी साथ आना पड़ेगा।
हम्म।
अगर विपक्ष उनमें साथ नहीं आएगा तो वो कहीं ना कहीं जो सफलता का जो उसका जो पड़ाव है वो उसको हासिल करने में थोड़ी सी मुश्किल होगी। जैसे जब हम स्वच्छता स्वच्छ भारत की बात करते हैं, स्वच्छ भारत मिशन की जब बात करते हैं तो इसमें विपक्ष को भी साथ आना चाहिए, पूरी तरीके से मन से साथ आना चाहिए, केवल बातों से नहीं आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
देखिए एक तरह की चीज़ होती है ना कि कोयले में अगर सफ़ेद पेंट कर दिया जाए तो कोयला भी सफ़ेद लगेगा, लेकिन वो अंदर से काला ही रहेगा।
हम्म।
तो मन का काला नहीं, मन का भी एकदम साफ चाहिए होगा। विपक्ष को भी अपनी भूमिका निभानी होगी जिसमें वो देश के लिए बेहतर करे। उनको ये नहीं है कि सरकार से ही लड़ना है, सरकार से लड़ना वो अलग चीज़ है, वो बहुत तमाम मुद्दे हैं, राजनीतिक मुद्दे हैं, वो अलग चीज़ें हैं। लेकिन ऐसे मुद्दों पर जहाँ पर देश में कुछ बड़ा डेवलपमेंट हो सकता है, देश में कोई बड़ा बदलाव आ सकता है, तो ऐसी जगहों पर विपक्ष को सरकार के साथ खड़ा होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर मैं बात जिन चीज़ों की कर रहा था, आपने बेटी बचाओ को लेकर एक बहुत अच्छी बात कही कि जब दहेज की बात आती है, सरकार ने मदद की बेटी को पढ़ाने में, सरकार ने मदद की बेटी को बचाने में, अब उसके बाद क्या? उसके बाद जब उसकी शादी करनी है, शादी का जो पीयर प्रेशर है आजकल इतना ज़्यादा हो चुका है कि आपको एक स्टैंडर्ड मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप जो सामने वाली जो आप लड़के वाले हैं, अगर उनको आप इतना इतना कुछ एक स्टैंडर्डाइज हो जाता है कि इतना इतना अगर आप उनके लिए व्यवस्थाएं नहीं करते हैं, इतना इतना आप दहेज नहीं देते हैं या या इस इस तरीके का उनको खाना नहीं खिलाते हैं, तो उसको माना नहीं जाता या आगे चल के उस पर टॉन्ट कसे जाते हैं, आगे चल के उस पर तमाम बातें होती हैं, सामाजिक बातें होती हैं, समाज में भी थोड़ी सी किरकिरी होती है, इस तरह की भी काफ़ी चीज़ें होती हैं।
हम्म।
ऐसे में सरकार को देखना अहम हो जाता है कि सरकार बेटी बसाओ पे क्या काम कर रही है। बेटी बसाओ पे काम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो पीयर प्रेशर है ना, ये एक बाप के लिए कितनी बड़ी परेशानियाँ खड़ी करता है, ये सिर्फ वो बाप समझ सकता है। और उस बाप जो चीज़ समझ रहा है, जो उस परेशानी को अगर वो बाप समझ रहा है, तो उस परेशानी को सरकार को भी समझना चाहिए और सरकार को भी इसमें यकीनन मदद करनी चाहिए।
लेकिन लोगों की जो सोच एक बन चुकी है कि अगर हम इतना पैसा नहीं देंगे तो हमें अच्छा लड़का नहीं मिलेगा, ऐसी तमाम सोचें यहाँ पर सामने आती है। तो सरकार की इसमें बिल्कुल गलती नहीं है, सरकार कोशिशें कर रही है, लेकिन जब तक हम लोग अपनी तरफ से अपने घर से वो कोशिश शुरुआत नहीं करेंगे तो उसका फिर कोई नतीजा सामने नहीं आएगा। बेटी बसाओ की शुरुआत तो हमें अपने घर से ही करनी पड़ेगी और News World India की तरफ से यही अपील रहेगी कि बेटी बचाओ पढ़ाओ, लेकिन अब बसाओ भी। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।